नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। अप्रैल के महीने की शुरुआत हो चुकी है और इस महीने में आप अक्सर देखते हैं कि तोते के छोटे बच्चे आपको बहुत इस महीने में देखने को मिलेंगे। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम फेस होती है कि लोगों को ये नहीं पता कि तोते के छोटे बच्चे को खाने में क्या देना चाहिए, इसको कैसे रखना चाहिए, इसको किस टेम्परेचर पे रखना चाहिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपने पेट्स जैसे पक्षी, कबूतर या कछुओं के उपचार की वीडियो दवाई के नाम के साथ यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है, उसकी केयरिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। एक इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा कि लोग अक्सर जैसे पैरेट्स घर में ले आते हैं तो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज ही रहते हैं कि इसको खाने में क्या देना चाहिए, क्योंकि घर के अंदर हमारी ऐसी कौन सी चीज़ अवेलेबल है जो कि हम बच्चे को दे और वो उसकी एज ए डाइट के तौर पे, क्योंकि जो मार्केट का फूड होता है थोड़ा एक्सपेंसिव भी होता है और यदि आप उसका आज ऑर्डर करते हैं तो उसको आने में दो से तीन दिन का समय लगता है। सबसे पहले बात करते हैं, यदि आप एक छोटा बच्चा लेकर के आते हो उसको किस एनवायरनमेंट में रखना चाहिए। आपको हमेशा एक आ, कार्टून यानी गत्ते का एक बॉक्स लेकर के उसके नीचे जो है न्यूज़पेपर की कटिंग आप बिछा लीजिए। ये जो आप कह सकते हो कि ये आपका जो एक छोटा घर बन गया है छोटे उस पैरेट्स के बेबी के लिए, उसमें वो कंफर्टेबल रहेगा, क्योंकि आपको पता है जितना गर्म एनवायरनमेंट, हॉट एनवायरनमेंट होगा उतना ही बच्चा कंफर्टेबल रहता है। छोटे बच्चे को कभी भी डायरेक्ट पंखे के नीचे या कूलर के सामने ना रख करके थोड़ा सा साइड में रखिए और एसी के रूम में बिल्कुल भी तोते के छोटे बच्चे को ना रखें, क्योंकि एसी इनके लिए सूटेबल नहीं होता है। एसी में रखने से ये बहुत जल्दी बीमार होते हैं। एक तो बॉडी की इम्यूनिटी पहले वीक होती है, ऊपर से एसी में आप रखेंगे तो ठंड लगने से बच्चा बहुत जल्दी बीमार होता है। और ये मान के चलिए जब एक बार ये बीमार हो जाते हैं, यदि अर्ली एज में बीमार होते हैं तो इनकी रिकवरी भी बहुत स्लो होती है। इसलिए आप ऐसा कुछ ना करें, शुरू से ही उसको इस तरह का एनवायरनमेंट प्रोवाइड करें कि आपका बच्चा बीमार ही ना हो। आपने एक बॉक्स ले लिया, उसमें न्यूज़पेपर की कटिंग डाल ली, अब वो आपका एक प्रॉपर उसका बेडिंग मटेरियल बन गया है, उस पर न्यूज़पेपर की कटिंग आपने बिछानी। इस एज में सबसे ज़्यादा यदि आपका बेडिंग मटेरियल ठीक नहीं होगा जिसमें जो नीचे, तो अक्सर इस छोटे एज ग्रुप में बच्चे के जो है पैर स्लिप हो जाते हैं, मतलब पैर फैल जाते हैं, यानी उसके लेग्स में जो एबनॉर्मलिटी यदि आप देखते हैं टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। उसका रीज़न ही होता है कि जो नीचे का जो बेडिंग मटेरियल होता है वो प्रॉपर नहीं होता है और उनकी लेग्स की शेप प्रॉपर बनी रहे, तो इसलिए हमें उसका बेडिंग मटेरियल का ठीक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो न्यूज़पेपर की कटिंग है एक बहुत ही अच्छा सॉफ्ट मटेरियल है, बच्चा भी कंफर्टेबल रहता है, लेग्स में कोई डिफॉर्मिटीज़ नहीं होती। छोटे बच्चे में आप ही मान के चलिए अब घरेलू खाना क्या-क्या दे सकते हैं। जैसे ही आप छोटा बच्चा अपने घर में लेकर के आते हैं, सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि हमारे घर में ऐसी कौन-कौन सी रसोई के अंदर चीज़ अवेलेबल है जो हम छोटे बच्चे को खाने में दे सकते हैं। देखिए सत्तू हम सबके घर में अवेलेबल है, आपने देखा होगा। सत्तू है, उसको पानी में घोलिए, एक चम्मच आप सत्तू ले लीजिए, उसमें पाँच छः चम्मच पानी घोल लीजिए। उसकी जो थिकनेस है इतनी ना गाढ़ा होना चाहिए ना पतला होना चाहिए, मतलब उसकी थिकनेस वाटरी कंटेंट थोड़ा उसमें ज़्यादा होना चाहिए। आप उसको सिरिंज या ड्रॉपर की सहायता से आप बच्चे को हर दो दो एक एक घंटे के गैप पे आप उसको देते रहिए। डिपेंड करता है कि आपके बच्चे की एज कितनी है, क्योंकि जितना छोटा बच्चा होगा उसके इंटरवल्स कम रहेंगे और जितना बच्चे का एज ग्रुप बड़ा होगा उसका इंटरवल्स उतना ही ज़्यादा होगा। उसी हिसाब से अपने क्वांटिटी देखनी है कि छोटा बच्चा है, हो सकता है एक बार में ten ten fifteen fifteen drops ले, और जो बड़ा एज ग्रुप का बच्चा है वो एक बार में टू एम एल से लेकर फाइव एम एल तक भी जो है आपका जो है लिक्विड डाइट आप ले सकता है। चने के सत्तू के अलावा दूसरा जो ऑप्शन हमारे घरों में होता है, हमारे पास चने की दाल अवेलेबल होती है। अक्सर आप उसको पानी में भिगो कर करके पाँच छः घंटे, छः घंटे बाद सॉफ्ट हो जाएगी, उसको पीस करके मैश करके उसका लिक्विड पेस्ट बना लीजिए, थोड़ा सा वाटरी कंटेंट उसमें ज़्यादा रखिए। सिरिंज या ड्रॉपर की सहायता से आप बच्चे को दीजिए, बच्चा इसको इजीली डाइजेस्ट कर लेता है, थोड़ी सी हल्की होती है। दूसरा, जो भी मैं प्रिपरेशन आपको बना रहा हूँ, आपको कोशिश ये करनी चाहिए इनके अंदर उसके डाइजेस्ट होने के लिए, मतलब हमें एक नियोपेप्टिन्स एक सिरप आता है, उसकी पाँच पाँच ड्रॉप आप उसको फीड के अंदर मिक्स कर दीजिए, ताकि आपका बच्चा जो भी चीज़ खाएगा उसको ईजिली डाइजेस्ट कर सके। आप सत्तू के अंदर भी दे सकते हैं, चने की दाल वाले पेस्ट में दे सकते हैं। मूंग की दाल, साबुत मूंग जो है हमारे घरों में सब अवेलेबल होता है। मूंग की दाल को पानी में भिगो दीजिए, पाँच छः घंटे का जो सॉफ्ट हो जाएगी, सॉफ्ट होने के बाद आप उसको बॉयल भी कर सकते हो या उसको सिंपल मैश करके पेस्ट सा बना लीजिए, वाटरी कंटेंट होगा, क्योंकि मूंग की दाल में जो है प्रोटीन्स काफ़ी अच्छा होता है। छोटे बच्चे की ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट प्रोटीन की होती है। आप उसका पानी दीजिए छोटे बच्चों को, उनको ईजिली डाइजेस्ट भी हो जाएगा और इनडाइजेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। इसके अंदर भी आप नियोपेप्टिन के तीन से चार ड्रॉप आप मिला करके आप बच्चे को दें। एक जो चीज़ हम और सबके घरों में अवेलेबल होती है, आपने देखा होगा आटा हम सबके घरों में अवेलेबल होता है, यानी एक सिंपल गेहूँ का आटा, ज्वार का आटा, बाजरे का आटा और मक्के का आटा, इन चारों को इक्वल क्वांटिटीज में आप मिक्स करके एक बॉक्स में बना लीजिए, उसमें रख लीजिए। चारों को अच्छे से मिक्स करके आपका ये एक होम मेड सेरेलैक या home made hand feeding formula आपका छोटे बच्चे के लिए अवेलेबल हो गया है। इसमें से एक चम्मच लेकर के आप पानी में घोलिए, लिक्विड फॉर्म में दीजिए, बच्चे को दे दीजिए। बच्चे का सबसे हेल्दी न्यूट्रिशन है। चार इंग्रेडिएंट्स आपने दी हैं, उन चारों की अलग अलग क्वालिटीज होती है। अब बच्चे की जो रिक्वायरमेंट होती है इन चारों से पूरी हो जाती है। जब तक आपका मार्केट का फीड नहीं आता, इस ये जो चार प्रिपरेशन है जो आपके घर में अवेलेबल है, आप इनको द्वारा आप अपने बच्चे को ईजिली ग्रो कर सकते हैं या उनका आप कह सकते हो एक भोजन के तौर पे आप इनको यूज़ कर सकते हैं। खाने में क्या-क्या और देना चाहिए फूड के अंदर? देखिए, एक आपको पता है कि छोटे बच्चे में सबसे ज़्यादा जो इस टाइम मेरे पास क्लिनिक्स में क्लाइंट्स जा रहे हैं छोटे बच्चे के, उसमें आपने देखा होगा बच्चे के अंदर पैरालिसिस एकदम से होती है, यानी उसकी टांगें काम करना बंद कर देती हैं। उसका रीज़न ये होता है कि बच्चे की बॉडी के अंदर यदि कैल्शियम की डेफिशिएंसी होती है तो मसल्स टिटनी हो जाती है, बच्चे के पैर अकड़ जाते हैं। इसलिए बच्चे की डाइट में नियोपेप्टिन के अलावा आपको कैल्शियम भी ऐड करना चाहिए, दो दो तीन तीन ड्रॉप उसके फीड के अंदर मिक्स करके आप देते रहना चाहिए, ताकि बच्चे के अंदर किसी भी प्रकार की कैल्शियम की डेफिशिएंसी ना हो। कैल्शियम की डेफिशिएंसी से बच्चे की हड्डियाँ मजबूत होंगी, उसके फैदर्स मजबूत होंगे, टांग मजबूत होगी और कैल्शियम कहीं ना कहीं उसके इम्यूनिटी सिस्टम को भी बिल्टअप करने में मदद करता है। एक जो सबसे ज़्यादा समस्या छोटे बच्चे में आती है अक्सर, आपके बच्चे ने दो तीन दिन तक बहुत अच्छे से खाना खाया, चौथे दिन आप देखेंगे कि अचानक से बच्चे को आपने जितना सुबह खाना खाया था दोपहर तक वो डाइजेस्ट नहीं होता है, यानी फूड जो है उसके क्रॉप के अंदर रुक जाता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है छोटे बच्चे के अंदर, जिसको हम सेल्फ फीडिंग, जो टोटली जिसको हम सेल्फ फीडिंग पे ना करके जो हमारे ऊपर डिपेंड है, हम उसको जो फीड दे रहे हैं उसके ऊपर। जब क्रॉप के अंदर फूड जम जाता है तो कभी भी उसको कोशिश कीजिए निकालने की कोशिश। कई कई बार क्या होता है, जब हम उसको आ, जैसे कई बार क्या लोग करते हैं, उसको नमक का पानी डाल करके उसको पिला करके उसको वॉमिट कराने की कोशिश करते हैं, लेकिन छोटा बच्चा थोड़ा बहुत नाजुक होता है। कई बार क्या होता है, वो उस जब उसको पीछे से प्रेस करते हैं, उसके क्रॉप को दबाते हैं, उस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाता है, कई बार शौक में भी चला जाता है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए क्रॉप यदि रुक गया है, खाना रुक गया क्रॉप में, उस खाने को आप निकालने के बजाय बेटर है कि आप बच्चे को ओ आर एस इलेक्ट्रॉल का पानी उसी में ऐड करते रहिए, खाने को निकालिए मत। खाना धीरे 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 अपने आप डाइजेस्ट होगा, उसमें दो दो ड्रॉप ली ली फिफ्टी टू की आप ऐड करते रहिए, एक ड्रॉप उसमें डाइजिन की दे दीजिए और उसमें ओ आर एस इलेक्ट्रॉल का पानी हर घंटे में आप उसमें देते रहिए। स्लो स्लो रिकवरी, मतलब उसको डाइजेशन में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन धीरे धीरे वो क्रॉप आपका खाली हो जाएगा। जब एक बार क्रॉप खाली हो जाए तो आप ये रोज़ सोच लीजिए कि एक तो जो आप फूड दे रहे थे उसमें थोड़ा सा चेंजेस करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि बच्चे को फूड सूट नहीं हुआ, उसको चेंज कीजिए। जब तक वो डाइजेस्ट ना हो उसमें ओ आर एस इलेक्ट्रॉल का पानी, ली फिफ्टी टू और डाइजिन आप उसमें देते हैं। डाइजेस्ट होने के बाद फूड चेंज कीजिए और कोशिश कीजिए कि बच्चे को भरपेट खाना ना दें। फर्स्ट डे आप उसको केवल 25% डाइट ही दीजिए। अब बच्चा जब उस डाइजेस्ट को डाइट कर ले, क्रॉप खा लीजिए, नेक्स्ट मील तभी आप दीजिए। तो इस प्रकार आप बच्चे के क्रॉप में जो फूड रुक गया है उसको इस तरीके से आप उसको डाइजेस्ट करके उसको ठीक कर सकते हो और अपने बच्चे को आप ये कह सकते हो एक ऐसी सिचुएशन से निकाल सकते हो, क्योंकि अगर क्रॉप खाली नहीं होता तो वो कई बार सॉलिड पत्थर की तरह होता है और उसमें क्या है, बच्चे के पास कोई ऑप्शन नहीं होता, वो सॉलिड होने का बच्चा कई बार उस पोजीशन में उसकी डेथ भी हो जाती है। इसलिए उसको बहुत ही लाइटली आपने उसको हैंडल करना है, सॉफ्ट तरीके से हैंडल करना है, बच्चे को बिना कोई नुकसान पहुंचाए प्यार से उसको हैंडल करना है और ईजिली उस फूड को धीरे धीरे डाइजेस्ट करना है ताकि आप उस बच्चे को उसकी जान को बचा सकें। अब बात आती है कि मार्केट में से कौन-कौन से फूड अवेलेबल है। देखिए मार्केट में तो रेडीमेड फूड्स कई प्रकार की कंपनियाँ जो बनाती हैं, लेकिन जो मार्केट में ज़्यादातर आपने देखा होगा A nineteen hand feeding formula है जो बच्चे के हिसाब से है, डे ओल्ड चिक के लिए आपको बनाया हुआ है। एस सी पेट्स लाइफ का हैंड फीडिंग फार्मूला है जो इजीली अवेलेबल है। आप इनमें से यदि आपके पास समय है तो बच्चा लेने से पहले ही आप इनको आप मार्केट में परचेज करके, ताकि फर्स्ट डे से ही आपके पास जब बच्चा आता है तो आप इस फीड को बच्चे को देना शुरू कर दीजिए। और क्वांटिटी थोड़ी थोड़ी देनी शुरू में, एकदम से पेट भर के कभी नहीं देनी, जब डाइजेस्ट कर ले तो ऑटोमेटिक। दूसरा, बर्ड्स को इम्यूनिटी बूस्टर ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि छोटे बच्चे की इम्यूनिटी वीक होती है और उसकी इम्यूनिटी को हमें बूस्टअप करता रहना चाहिए। और एक चीज़ आप कर सकते हो, जो मैं जैसे आपका क्रॉप भर गया है तो उसमें एक चीज़ हम कर सकते हैं, एक कप पानी में आठ दस लीव्स पुदीने की उबाल करके उसको हाफ पानी को आधा रहने दीजिए, तो एक बॉटल में बना करके रख लीजिए। ये जो पुदीने का पानी है, जब आपके क्रॉप में फूड रुक जाता है, क्रॉप खाली नहीं होता है, तो डाइजिन ये आप ही मान के चलिए आपको जो पुदीने का पानी है इसकी दो दो तीन तीन ड्रॉप देंगे तो उसको फूड को डाइजेस्ट करने में बहुत जल्दी हेल्प करेगा। ये भी नुस्खा जो है आप अपना सकते हैं छोटे बच्चे में जब खाना रुक जाता है क्रॉप के अंदर। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि जब आप छोटा बच्चा लेकर के आते हैं तो ऑटोमेटिक आपको किन किन चीज़ों की सावधानी रखनी चाहिए, कैसे आपको उसको फीड खिलाना है, कितने घंटे इंटरवल्स पे आपने खिलाना। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।